वैलकम इस्ट्रेंड , तो नेस्ट फार्ट में बना राके उसमें केवल ? और केवल बैसिक नालेज दी गही है और पार्ट 2 में हम लोग सुरू करते हैं प्रमधी network का बनना ना तो हम लोग नवहत्व के दार पर ही कुछ question solve करेंगे और प्रबोत के धार पर तो लेकिन करम है वो प्रबोत के धार पर रहेगा ठीक है चलिए तो सबसे पहले potassium per magnet है ना तो potassium per magnet कैसे बनाते हैं है ना तो हम लोग चल रहे हैं chemistry 11th chapter 8 d block and if block element d तदा f block के तत्व में है ना तो उसका पहला है तो सबसे पहले हम लोग करते हैं potassium per magnet बनाने की विधी तो potassium per magnet है क्या कैसे बनाते हैं यह पूरा जनकरी आपके यहांपर मिलेगा ठीक है तो potassium per magnet है ना के M4 इसका में यहां पर सुत्र लिग देता हूं के एंगेप्टल है एन ओफॉर ठीक है यह सुत्रा तो सबसे पहले पोटेसियm पर मेचने कुण लाल दवा या पोटार कहा जाता है ये पर लूसाइट भी बोलते है ये इंगलिस के और हिंदी में थोड़ा सफरक होता है पैरोलुसाइट नमक ऐस्क से बना जाता है तो पोटेसियम परमेगनेट को लाल दवा या पोटास कहता है इसे पैरोलुसाइट नमक ऐस्क से बना जाता है चलिए तो पैरोलुसाइट ऐस्क है हमारे पास मेगनिस्यम ऑकसाइड है वही है पैरोलुसाइट ऐस्क तो पहला हish vị 시청 गते हैं को कास्टिक पर नहीं टो मेंगनिज डाय क्साइड आपह आइंडley आइप्यों कि एक्साइट की तरह सुद्ध मैगनिज टायकसाइड्प सुद्ध मैं ट्रॉस्ज एक्साइड यह तो इसका मतलब यह है कि आप दोनों में किसी एक ही स्वामिकरण को लिखे लिखे लिए कि आपर मैं दोनों स्वामिकरण लिख रहा हूं है के साथ potassium carbonate के साथ yu mandaly oxygen yu mandaly oxygen या किसी oxy karak तो oxy karak के रूप में हमना potassium nitrate है हमारे पास है न तो देख सुत्र इन तीनो शुत्र में या तीनो श्यमिकरण में इस तीनो श्यमिकरण में आप एक ही श्यमिकरण को बनाएंगे potassium magnet बनाना है अपने को ठीक है तो सरव प्रथम सुद्ध मेंगे जडाई आकसाइड या पायरोलिूसाइट को कास्टिक पोटास कास्टिक पोटास या potassium carbonate potassium carbonate है न के साथ yu mandaly oxygen तथा yu mandaly oxygen या या किसी आकसी कारक किसी आकसी कारक के उपस्तिति में संगलित करके करने पर potassium magnet बनता है है ना वाद समझ रहे हैं आपको या संगलित करने पर potassium magnet बनाया जाता है ठीक है सब्रथम सुद्ध मेंगे डाई आकसाइड या पायरोलिसाइट को कास्टिक पोटास या potassium carbonate के साथ या किसी आकसी करक के उपस्तिति में संगलित करने पर बनाया जाता है या potassium magnet बनता है ठीक है अब थोड़ा सा समिकरन देख लेते हैं दीखे हमरा बास ये magnesium oxide है ठीक है ये जो magnesium oxide है इस magnesium oxide का potassium hydroxide सिक्रिया करवाते हैं किस के उपस्तिति में ओटू के उपस्तिति में तो यहाँ पर देखें ये हमारे पास potassium है और potassium है magnesium oxide सिक्रिया करेगा magnesium oxide सिक्रिया करेगा ये क्या बनाएगा आपका potassium ये potassium ये magnet क्या बना देगा ये potassium magnet है ना ये हमारे पास बनाता है और साथ ही साथ हमारे पास देख, potassium निकल गया और इसके साथ निकल गया, अब बचे क्या hydrogen बचा है, और oxygen बचता हो, hydrogen, oxygen जब बचता है, वहाँ पर क्या बन जाता है, जल बन जाता है, ठीक है, और इसको समिखरन को संदलित करके मैंने रख दी है, लेकिन यहाँ पर आपको चार, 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 आठ, आठ, तो 10 है अपने पास, तो 10 यहाँ पर देखे, 4 है, 4 दो ने 8, 8 दो कितना हो गया, 10, 8 जन कितना है, 2 दो दो ने 4, तो 8 जन भी इसन कितना है, 4 है, ठीक है, clear हो गया यह बात मेरी, चलिए, तो आगे, यह समिक्रन में आप लोग बुरा complete कर सकते हैं लेकिन इस समिक्रन को भी देख लेते हैं हम लोग, potassium, carbonate का, ठीक है, तो यह है, potassium है, यह मेंगनी से फिर क्रिया करता है, इसके साथ क्रिया करता है, और यह बनता है, potassium, magnet बना देता है, ठीक है, ओके, और यह, यह इनके साथ क्रिया कर गया, तो बचा कौन, CO3 बचा और O2 potassium का 2-4, इस तरह से संदुलत करने हैं ठीक है, अब यह तो हो गया, किसी वाइव मंडी आक्सिजन के उपस्तिति में, या किसी आक्सिकारक के उपस्तिति में, तो आक्सिकर के उपस्तिति के लिए सूत्रि यहां पर है, अपने पास, ठीक है, सूत्र नहीं समिक्रन, ठीक है, तो मेंगनिस ऑकसाइड है यह यह पोटेसियम होट ऑकसाइड है यह तो रहे गहीं कास्टी सोड़ यह तो पोटेसियम कर्मेंट दोनों में इसकी से को रखना है और के अनो थ्री यह अपने पास क्या है यह अपने पास क्या है किसी आक्षी को राख है है ना तब क्या होता है क सीधी बात यह है कि जो पोटेसियम है है ना यह जो पोटेसियम है यह मेगनिस सिक्रे करेगा अपने पास मेगनिस ऑकसाइड सिक्रे करेगा और यह बने गया पोटेसियम मेगनेट बनाएगा और हमारे पास KNO3 तो बच्चा ही है हमारे पास ठीक है तो यह सब आपको बता होने चीए कि कौन किसे करे कर रहा है और क्या बनाया जा रहा है ठीक है तो यह पहला नमर को जो पाइंट है पाइरोलिसाइट अर्थार्थ मेंगनी अक्साइड है ना उसका potassium magnet में बदलना ठीक है तो हमको यहाँ पर प्राप्त हो गया क्या प्राप्त हो गया potassium magnet K2M4 यहाँ पर लिख देना potassium magnet ठीक है ओके तो इस तरह से यह पहला चरण complete हो गया है चल दूसरा चरण में चलते हैं तो दूसरा चरण में हमारे पास क्या है दूसरा चरण में हमारे पास है potassium magnet तो हमको जो प्राप्त हुआ है उसको यहाँ पर लिखना ठीक है तो potassium magnet की potassium per magnet में परिवर्दन हमारा main point कौन है potassium per magnet का निर्मान तो अभी हमको प्राप्त हो है potassium magnet बस है ठीक है तो potassium per magnet कैसे बनता है दिखें कि रशाणिक विधी है न तो इसके बहुत सारे विधिया है जिसमें से रशाणिक विधी का यूज़ करेंगी है न ठीक है और बहुत सारे विधो तब घटनी अब किस करण विधी रहेगा उसको मैं नहीं बता पाऊंगा ठीक है ओके तो potassium magnet के हरे पदार्थो को है न जो potassium magnet प्राप्त हुआ हर रंग में प्राप्त हुआ है तो potassium magnet के हरे पदार्थो को co2 के साथ अबगरीत कर मतलब कार्बन डेक साथ है न तो ये हमरे पास potassium है ना magnet है ठीक इस potesia magnet को co2 के साथ मतलब co2 के साथ upgrade कर cl2 या o3 को इसके वीलियान में प्रवाहित कियाते है मतलब सीधी बात है पहले हम लुग क्या करेंगे कि यह potesia magnet को co2 के साथ क्या करवाएंगे अभिकरित करवाएंगे ठीक है उसके जस्ट बात क्या हो जाएगा कि उस पर मेगनेट में अक्सिक करण होकर गुलाबी विल्यान बनाता है या बनता है है ना बनता है लिग दीजेगा है ना तो पोटेसियम पर मेगटो हरे पदार्थ को CO2 के साथ चलिए तो K2, M1, 4 है या अपने पास पोटेसियम मेगनेट है इसको CO2 से अभी करवाते हैं अभी करवाते हैं तब क्या होता है कि हमारे पास यह CO2 है यह CO2 है यह पोटेसियम के साथ क्रिया करता है यह potassium के साथ क्रिया करता है आप लोग जानते यहाँ पर देखे यह देखे K2, CO3 लिखा है यहाँ पर है तो POTESIयम, कार्बन carbon और oxygen से क्या बनाता है potassium carbonate बनाता है तो क्या करेंगा यहां पर यह potassium सामने में है और CO2 भी है अपने पास तो यह इसके साथ kriya करता है तो क्या बनता है यहीं बन गया potassium पर magnet अब रहे चार हकां जानट आखे इसमें दो लगाते थे हैं अभी मैं तीन लगया हूं पहले दो लगाते हैं तो तो दो दोने चार हो जाता है, ये तो complete हो जाता है, तो दोने चार हो जाता है, तो मैगनीज के संख्या बढ़ जाती है, और मैगनीज के संख्या बढ़ जाती है, तब हमको मैगनीज के संख्या में फिर लगाना पड़ता है, दो लगाना पड़ता है, तो दो लगाएं, तो य मेंगनेञेंज के संखहें kanti Pap misma name टीन तो यह है अपने पास तो एक ते incl LM 2 तो धिया किन अपने पास्ट火 किती आपके में उन उन टू के रूप में के अपम अब हमारे पास क्या है यह तो यहां परे पास दिखिए Potassium magnet को हरे पासत को सिप्ट साथ अब करते हैं CO2 के साथ अब करते हैं तो एक बात होगी दूसरी बात यह है कि CO2 या O3 CL2 या O3 को इसके वीलियन में प्रवाहित करते हैं कि अपरे-पोटेसियम क्लॉइट बना दे यहाँ पर के-C-L T you नहीं जड़ेंगे ठीक है के-C-L बना देगा आपके-C-L बना देगा क्या होगा कि यहां से अपने पास एक पौटेसियम निकल गया तो केवल एक ही पोटेसियम बचा और A-N-O4 तो नहीं लिगला है, अपने पास, ठीक, Potassium बस निकला है, तो एक ही Potassium बचा है, इसलिए यहाँ पर एक Potassium K-N-O4 बन गया है, ठीक है, अब, अब क्या करते हैं, कि यहाँ पर CL2 है, CL क्या है, 2 है, इसलिए हम लोग यहाँ पर 2 लगा है, सामने में, 2 लगा है, क्लोरिन की संख्या को दो करने के लिए, ठीक है, परमानो को दो करने के लिए, अनु को दो करने के लिए, हम लोग कि MN of 4 है इसकी संख्या बढ़ाने के लिए हम लोग यह पर दो लगाते हैं और यह जागा 2 दो दूने 4 तो पोटेटरिम के संख्या कित्रे हो गई तो यह तो ओधरी से भी करते हैं सी यल टू से बता दिया मैंने ठीक अपर ओधरी से बताता हूं तो इसके लिए कुस जल किया उसकता भी पड़ती है ठीक है अपर इसके नहीं तो यहाँ पर यहाँ पर इस अंतुलित कर देते हैं तो यहाँ पर यहाँ पर इसके दो है अपने पास पॉटेसियम के संके दो इधर भी है इसकि दो है यह के T delle के इना फोर ठीके इनकी संख्या इसको दो काना पड़ेगा कोगले को पोटेस्यम का दो बो चार ना इधर दो चार है इधर है इधर एक लागाए Trailer आख्साइजन क तीन ये चार चार और चार दोने आठ हो जाएगा आठ नौ दजिएरब बारा हो जाएगा है तो अबने पास चार दोने आठ दूदर्दर देस दो बारा ठीक इस तरह से क्लियर हो गई ये Potassium Parmagnate का निर्मान तो हमको यह जो प्राप्त होए कौन है Potassium Parmagnate है चलिए तो हम लोग चलते हैं अब Potassium Parmagnate के गुण में है न तो Potassium Parmagnate के जो किस्टल होते हैं वो धात्विक चमक वाले धातिक मन्दब धातिक गुण प्रदेत करते हैं धात्विक चमक वाले गाड़े बैगनी रंग के होते हैं, इसका जो गलनाग है 520 के होता है यह तो हम लोग जानती है, है ना विलेता में चलते हैं हम लोग, है ना यहां जल में कुछ हद तक ही विले है पुरन विलेने, ठीक है, विलेन करन गाड़ा होने पर जामूनी देता है और तनु होने पर लाल गुला भी होता है ठीक है, उसमा का जो प्रभाव है इस पर कैसे पड़ता है कितिब्र गर्म करने पर यहां विघटित हो जाती है तथा oxygen देता है मतलब जो potassium per magnet को गर्म करते हैं तो potassium magnet में विखटित हो जाती है और साथ ही साथ magnet भी अलग हो जाती है और साथ oxygen देता है ठीक है जिसका गुन है कि इसका potassium per magnet का है ना चलिए आगे है खहार के साथ करिया है तो खहार हमरे पास है potassium деньги है अपने रॉक्सीजन ए तो यह हमेरे पास है potassium hard loxide है अपने पास ठीक है तो खहर के साथ में पर जैसे कि इसके potassium per magnet है potassium per magnet को जबए Wirtschaft ही अच्छी Benjamin जोरा यह जय नहीं होग किसमे potassium magnet पने अप्चीत हु जाती है और हेँर साथ ही दाथ यहां पर हमारे पास ये जो हाड्रोकसाइड है यहां पर आकशिजन है तो यह मिलो च्या है जल बनाता है जल चली व्हार मैं ने अब जिसरा में आपल पस्टेसिया घर्म कर्कुति है अजयrim में हम Casey करक提 भी होता है कि अ만ली च्रहित आंब्ची चलिए मा उधाफी बसक बता रहा हूँ हम थिक है चलिए को है तो है फिर जदा सी माध्य महमें आखिकरण है ना तो फिराफ्षी मांद्य में पोटेस्यॆम ऑर Tá लगापर मेडिन सारosed नावज jsatak oxygen देता हैdasथ दीए पोटेसियल अगला टॉपिक है हमारा पोटेसियम डाइक्रोमेट हम लोग कैसे त्यार करते हैं तो इसके लिए देखें कुछ नार्मल पूरा टॉट जेट टेलिंग हम लोग है तो सबसे पर देखें क्रोमाइट एसक तो हमारे पास क्रोमाइट एसक को को सोडियम कार्वोनेट सोडियम कर्वोनेट एनेट टू सियोधरी है ना सोडियम कर्वोनेट है यह धावन सोड़ा है ठीक है तो सोडियम कर्वोनेट तथा चूने के साथ चूने क्यों अगेC जूने के साथ परत्यवर्थि भठ्ति में गर्मे के जाता है बदार Metropolitan 여 Star सोडियम कर्वोनेट तथा चूने के साथ चूने के साथ परत्यवर्थि भठ्ति क्या होता है कि प्राप्त शोडियां क्रोमेट प्राप्त हुआ है तो प्राप्त मिश्रन यहाँ पर कोस्ट्रम लिख सकते हैं आपलोग सोडियां क्रोमेट को है ना H2SO4 के साथ अभिक्रिया करवाय जाता है प्राप्त मिश्रन सोडियम क्रोमेट को H2SO4 के साथ अभिक्रिया करवाय जाता है यहाँ पर सोडियम क्रोमेट प्राप्त हुआ अपने को क्या प्राप्त हुआ सोडियम क्रोमेट और प्राप्त मिश्रन को sodium chromate को kis के साथ H2SO4 H2SO4 के साथ क्लिया करवाया जाता है तथा प्राप्ट मिष्रУन अब इसको यदी हम लोग H2SO4 के थाथ क्लिया करवाते है sodium chromate को जब हम H2SO4 क्लिया करवाते हैं तब एक आर Michigan प्राप्ट होता है प्राप्तव मिश्वहन कोन है हमेरे पासूडियंज टाई crying सकता है जो प्राप्त है video यह एक लाइन आ पूरा पाज़े तो क्लिय वाले हैं है ना तो अब हम लोग चलते हैं उसके डिटेल से में कैसे चलते हैं ठीक हैं तो सबसे पहला पाइंट आप काता है कि क्रोमाइट एसक से सोडियम क्रोमेट त्यार करना क्रोमाइट एसक से सोडियम क्रोमेट त्यार करना तो कैसे त्यार करते हैं देखिए ध्यान से कि सब्सक्राइब करने पर हमको सोडियम क्रोमेट प्राप्त होता है इसको रिपीट करके सुनिए और लिख लीजिए ठीक है अब मैं डिटेल कर देता हूं कैसे देखें कि सब्सक्राप्त है इस क्रोमाइट एसको बारिक पीस कर क्या कियता है उसको धावन सोडा और अन्बुझे चुने अन्बुझे चुने के साथ मिलाकर प्राप्ति में डाल इतना इनके साथ क्रिया करता है ठीक है तो यह बना देता है सोडियम गुर्मेट क्या बच गला है थरो किंसी औग वाचे सě अब प्राफिय स agman करना देता है तो इस ताहीं कि इसकुझे ने कि वाटTS कर्ण कर दा आदाय करता है तो आप जानते हो कि अपना औक्सट बना तो इसको सीओ टू कर बना देते हैं ठीक है इस तरह से आप इसका संतलित भी कर सकते हैं कि चलिए तो आप लोग है ना एक क्यों एक संक्राइब मिलाओं में ज्यादा निस मिलाओंगा ठीक है जैसे कि अपना ऑक्सिजान है तो यहाँ पर है आट दोने किटना हो गया 16 ठीक है 16 और 3 दोने 6 16 6 हो गया और इदार रहे। इधर के देखते हैं हमारे ने चावदा शोड़ा ठीक है और आठ दोने शोला आड़ते हैं 24 और चोबईस ठीक है और यहाँ पर चार और है इधर चान और चारते बारा बारा चार शुला ठीक है शुला हो गया और अपने पास इतरा ही देख लेते हैं अपर लूब दो देखते हैं चार इधर हो गया चाड़ते बारा बारा चट्वाच्छ 16 यह हो गया आरट्यच 20 इधर हो गया शादनने 14 हो गया चाहरत दंक मिला थे ग्रेट के है ना तो हम लोग आगे चलते हैं हम लोग पहला chromide ask से sodium chromate त्यार करना है। । यह तो clear होगी आपको है ना। दूसरा पाय में चलते हैं हम लोगत। sodium chromate का sodium chromate का अब हमपो sodium chromate का sodium dichromate में परिवर्तन, sodium dichromate में right ना, तो sodium chromate का कैसे dichromate परिवर्तन करते हैं देख़्वैं कि sodium chromate willion को जो sodium chromate willion है sodium chromate willion को सांदृत H2SO4 अमला के साथ क्रिया कराने पर sodium dichromate बन जाता है willion को सांदृत करने पर कम विले sodium sulfate कम विले sodium sulfate है ना Na2SO4.10H2O के crystal पिठाख होने लगते हैं मतलब ये भी अलग होता है इसको भी लिखना है अपने को ठीक है ओके तसी दिए बात है sodium chromate willion को सांदृत H2SO4 करवाते हैं तो करे करते दिखे तो हमारे पास कौन है अपने पास हमारे पास है ये sodium है chromate है chromium है और oxygen है यहाँ से अपने को 4 oxygen है अपने पास 3 oxygen और मिल जाती है अपने पास ठीक है अब यहाँ पर होता क्या है कि यहाँ पर sodium chromate यहाँ पर sodium chromate था ठीक है लेकिन यहाँ पर यह जो chromium है ठीक है chromium के संख्या बढ़ जाती है तो यह हो जाता है आपका sodium dichromate यह हो जाता है sodium dichromate है ना अब sodium dichromate हो गया है, तब क्या होता है अपने पास कि sodium की क्रमेत क्रिया में कि यहाँ पर क्या होता है कि sodium chromate vilian संधृत होता है यह दोनों लिख दिये ठीक है, तो हम लोग देखते है कि sodium chromate oxygen यह सब कर सोडियम डायर्या निकल गया है और हमारे पास क्या बचा ही जो सल्फेड है वह ऐक्सिएन के साथ आST एक ओक्सिएन बचा हुआ है जब भी ऑक्सिएन बचा हुआ है तो आपको जल बना देढ 얼굴 होगे यहाऊ दो यहाँ पर दो चार हो गया लेकिन आपने को क्या करना पड़ेगा ठीक है यह हो गया और दो दबार हो गया यहां पर देखें इस चाइड दुने 8 और 8 2020 12 ठीक है तो यहाँ पर देखेंगे 7 8 vra 12 12 इधर भी 12 ठीक है तो इस तरा से करें हैं सेकंड नंबर का जो भी इता होगी अब थर्ड पायंट में आता है कि हमेरे को में हमको प्राफत है sodium dichromate तो sodium dichromate से potassium dichromate बनना sodium dichromate के willion में kacil मिलाने पर potassium chloride मिलाने पर कम willisil potassium dichromate और सूसित हो जाता है मतलब हमको कि जो sodium dichromate है sodium dichromate के willion पर हम लोग kacil का यदी kacil अभी यदी हम लोग मिला देते हैं तो क्या होता है कि यहाँ पर जो potassium है यह potassiumВО कर्या करता है Chromium oxide से है न Chromium के जो oxide उसका करता है और बना देता है वह potassium potassium dichromate की और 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 ऑश्यप की रूप में बनाता है ठीक है और बचा कॉन है हमारे Paccom बचा है तो यह बनता है आपका sodium chloride इस तरह से complete हो चलिए आगे हमने चलते हैं potassium dichromate का गुन तो वे पोटेसियम डाइक्रोमेट क्या करता है दिखें वोकेसियम डाइक्रोमेट नरांगी रंग क्रिस्टली सब्सक्राइब करने पर नरंगी रंगे परिवर्तित हो जाती है ठीक है और इसी विलन को अमली करने पर पूरा नरंगे प्राप्त होता है इसकी जरूरत नहीं ही अपने को लिखने के ठीक है झाल सबस्राइब करने पर नर रंगे झाल सबस्क्राइब करने रंगे